नमस्कार, गुड आफ्टरनून। जीवन में चमत्कार करने हैं ना, मैंने वो साधु वाली बात बताई थी कि कर्म भी करो, गुड लक भी करो। कर्म बोले तो मैं मेरा काम करूँ, साथ में गुड लक कैसे करूँ, भलाई सोचो लोगों की। नाउ अगर जो जो लोगों को समृद्धि मिली है, सुख शांति समृद्धि मिली है, वो लोगों ने क्या क्या किया लाइफ में। जो इनकम आती है, अपनी जो भी कमाई होती है, उसमें से पहले दस टका चैरिटी में जाना चाहिए। मतलब कितना मैक्सिमम कर सकते हो आप लोग को शुरुआत करनी है तो कर सकते हो मिरेकल्स लाइफ में होने के लिए। अभी मैं नहीं बोलूं दस टका करो, समझो आज कर ही नहीं रहे हो, क्या करना है, महीने का सौ रुपया अगर आप खुशी से कर सकते हो तो सौ रुपया शुरू करो और एक तारीख नक्की कर लो, ये तारीख को करूँगा ही करूँगा। आप देखना आपकी कैपेसिटी हजार रुपया करने की हो जाएगी। फिर स्लोली स्लोली हजार करो, आपकी कैपेसिटी दस हजार की हो जाएगी। और एक दो साल में तो आपको लगेगा मैं लाख रुपया भी दे सकता हूं। ऐसे ऐसे लोग हैं, सूरत में एक आदमी है, रोज सवा लाख का पहले दान करता, सवा करोड़ का चमत्कार करना है तो charity the best thing. दूसरा है थर्टी परसेंट बचत करना चाहिए फ्यूचर के लिए। आप जो भी कमा रहे हो उसमें से थर्टी परसेंट का सेविंग करना चाहिए फ्यूचर प्लानिंग के लिए, हमारे बुढ़ापे के लिए या हमारे बच्चे की शादी के लिए, हमारे रिटायरमेंट के लिए। बाकी का साठ टका खर्चा करना चाहिए, जो बचा वो खर्चा करना चाहिए। अब मुझे बताइए, जिंदगी में अगर धन, सुख, शांति, समृद्धि चाहिए, अभी सोचो कि जिसका पैसे नहीं है तो क्या होगा, हैप्पीनेस होगा कि अनहैप्पीनेस होगा? प्रॉस्पेरिटी, आनंद कब मिलता है? तो हैप्पीनेस, सेफ्टी, पीस, शांति। शांति किसको मिलती है? जिसके पास खाने पीने के वांदा नहीं, इन जनरल, करेक्ट। एंजॉयमेंट, मजा कौन करता है? जिसके पास पैसे हैं। उस उत्साह में कौन रहता है? जनरली जनरली जिसके पास पैसे हैं। रिस्पेक्ट किसको मिलता है? पैसा है। सम्मान किसको मिलता है? जिसके पास पैसा है। पैसा नहीं है तो क्या होता है? अनहैप्पीनेस, अनसेफ, टेंशन, लोग बेइज्जती करते हैं, अकेलापन, ब्लेमिंग, लोग आके ब्लेम करते हैं, तुमने बूढ़ा जवानी में ध्यान नहीं रखा। तो, तो हम जब पॉलिसी बेचते हैं ना तो क्या करते हैं, लोगों को हैप्पीनेस दिलाते हैं, सेफ्टी दिलाते हैं, पीस दिलाते हैं, आनंद दिलाते हैं। हम लोग सेविंग नहीं करवाते एक्चुअली, हम लोग क्या करवाते हैं, उनको ये सब दिलवाते हैं और कोई उसको ब्लेम करके ना जाए। टेंशन कब होता है? आप सच बोलो, आपको कोई काम करना है, पैसा नहीं तो टेंशन आता है कि नहीं आता? कोई बीमार हुआ, पैसा नहीं है, टेंशन आता कि नहीं आता? लेकिन कोई बीमार हुआ और मेडिक्लेम पॉलिसी है तो क्या होगा? कोई चिंता नहीं। कल कोई हॉस्पिटल में गए एक्सीडेंट से, आपका पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी क्या होता है? जो होना है हुआ है, लेकिन टेंशन नहीं है, शांति है। और इसकी वजह से हमारा कुछ बिकना बंद हो जाता है, नहीं तो कुछ एफडी टूट जाएगी या हमारा प्रॉस्पेरिटी चला जाएगा। तो प्रॉस्पेरिटी के रूल है, सबसे पहले प्रॉस्पेरिटी का भंग नहीं होना चाहिए। प्रॉस्पेरिटी कम कैसे होगी? अभी समझे हस्बैंड वाइफ और बच्चे लोग हैं, पिताजी मर गए, क्या होगा? और इंश्योरेंस नहीं है, क्या होगा? हेलो, हाँ,
हैप्पीनेस हो जाएगा सर। अनहैप्पीनेस।
अनहैप्पीनेस हो जाएगी ना। अच्छा, पिताजी का एक्सीडेंट हो गया, मतलब ब्रेड विनर का एक्सीडेंट हो गया, या तो घर में कोई लेडी का एक्सीडेंट हो गया, कोई बच्चे का एक्सीडेंट हो गया, मेडिक्लेम पॉलिसी नहीं, पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी नहीं, क्या होगा?
अनहैप्पीनेस।
एफडी टूट जाएगा, गाड़ी बिक जाएगी, कुछ ना कुछ परेशानी आ जाएगी।
जी।
इमोशनली भी और फाइनेंशियली भी, दोनों तरीके से अनहैप्पीनेस।
मतलब हम लोग एक्चुअली पॉलिसी नहीं बेच रहे उत्तम भाई, और लोग पॉलिसी नहीं खरीद रहे।
हम्म।
लोग क्या खरीद रहे हैं? सेफ्टी खरीद रहे, पीस ऑफ माइंड खरीद रहे।
हैप्पीनेस।
तो मैं अगर आपके पास आऊं और आपको बोलूं कि मैं आपको सुख, शांति, समृद्धि, आनंद, उत्साह, उमंग, रिस्पेक्ट, ये सब दिलवाना चाहता हूं, आप क्या बोलोगे?
यस।
आगे सर।
जिंदगी भर आपको मिलते रहे, इसका प्लानिंग करने आया हूं, कैसा रहेगा?
बढ़िया।
बहुत बढ़िया।
तो ये प्रोग्राम में जितने भी लोग बैठेंगे और अभी बैठे हैं, जितने लोग एजेंट नहीं है, एजेंट को तो मालूम है, जो एजेंट नहीं है अभी जैसे अक्षत है, सबसे पहले अक्षत एक बात पक्की है, आज अभी आपकी उम्र कितनी हुई?
अ, मैं अठारह का हूँ।
अठारह का। आप एक दिन 58 होने ही वाले हो, ये श्योर है कि इसमें कोई डाउट है?
श्योर है अगर उसके पहले कुछ और प्लान हुआ तो वरना फिफ्टी एटी है हाँ।
मतलब देखो श्योर किसको बोलते हैं? नाइन्टी टेन जनरली लोग साठ, सत्तर, अस्सी साल जीते एक दो टका लोग मर भी जाते पाँच दस टका लोग मरते भी। तो नाइन्टी परसेंट चांस क्या है? आप साठ साल के हो जाओगे। नाइन्टी परसेंट चांस क्या है? पचपन साल के हो जाओगे, साठ साल के हो गए, सत्तर साल के हो जाओगे। अभी मैं देखो एजेंट से बात नहीं अभी पार्टी से बात कर रहा हूँ। और आपको आगे सौ साल जीना है, क्या करना पड़ेगा? या तो आपको वो टाइम कमाना पड़ेगा, या आपकी कमाई वो टाइम चालू रहनी चाहिए। दोनों में से एक ही ऑप्शन होना चाहिए, या तो दोनों ऑप्शन करना पड़ेगा। क्या वो टाइम कमाना पॉसिबल है? वो टाइम मेहनत करना पॉसिबल है? पॉसिबल क्या है? मैं कोई ऐसा प्लान करूँ कि आज से प्लान करूँ साठ साल के बाद ज़िंदगी भर, अभी आपके पास चालीस साल का टाइम है, फोर्टी इयर्स, कैसा रहेगा? और मैं सच बोलूं, आप खाली हज़ार रुपया बचाओगे ना, हज़ार रुपया महीना, आपको मैं अट्ठावन साल में कितना पैसा दे सकता हूँ मालूम? जस्ट इमेजिन,
एक करोड़ एक दो करोड़।
रफली चौदह करोड़, कैसा रहेगा?
बढ़िया रहेगा बहुत मजा आएगा।
बढ़िया है ना? अभी सोचो, एजेंट लोग सोचो कि मैं पार्टी को क्या समझा रहा हूँ। अच्छा दूसरा, आपकी आज अठारह साल की उम्र है, कल नहीं तो शादी करोगे, बच्चे होंगे, सबका जैसा नॉर्मल होता है होना है। इस बीच में अगर भगवान ने ऊपर बुला लिया तो उनकी सेफ्टी भी होनी चाहिए, <coughs> नहीं होगी तो परेशानी है। तो दो तरफ पैसा चाहिए, मैं जिंदा रहूँ तो मुझे चाहिए, कल कुछ होगा तो फैमिली के लिए चाहिए, बीमारी हो गई तो मुझे कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। ये पहला स्टेप है कि जिंदगी में प्रॉस्पेरिटी कम नहीं होनी चाहिए। पहले उसके लिए क्या होना चाहिए, मेरा प्रॉपर इंश्योरेंस प्लानिंग होना चाहिए। दूसरा, प्रॉस्पेरिटी बढ़नी चाहिए। उसके बाद तीसरा है प्रॉस्पेरिटी मल्टीप्लाई होनी चाहिए, मतलब आपकी इनकम बढ़ती जानी चाहिए। जैसा इन्फ्लेशन बढ़ेगा ऐसी इनकम बढ़नी चाहिए, इनकम बढ़े, इन्फ्लेशन बढ़ेगा ऐसा आपका आ, सेविंग बढ़ना चाहिए।